मजदूर आंदोलन की हम बात करेंगे यहाँ पे। नोट्स है ये मजदूर आंदोलन पे। अब देखिए, आंदोलन को आपको बिल्कुल अलग अलग पढ़ना चाहिए। किसान आंदोलन क्या है, मजदूर आंदोलन क्या है, जनजातीय आंदोलन क्या है, महिला आंदोलन क्या है, कौन कौन है, कितने हुए, कहाँ कहाँ कौन हुए, ये प्रश्न आएंगे आपको। कौन से आंदोलन कहाँ पे हुए, कब हुए, उसके नेतृत्वकर्ता कौन है, ये इस पर ज़्यादा आपको ध्यान रखना है, फोकस। तो मजदूर आंदोलन पर हम देखते हैं। और ये क्वेश्चन हर तरह के एग्जाम में आता है, ऐसा नहीं है, ये पीटी में भी आता है, मेंस में भी आता है, मेंस के लिए भी है, बहुत बेहतरीन है, और अदर एग्जाम के लिए भी है, आर्मी पुलिस ग्रुप सी के लिए भी बेहतरीन नोट्स है ये, एसएससी के लिए, बीएड टीईटी के लिए, एलटी के लिए। चलिए तो शुरू करते हैं, आ, देखते हैं नोट्स मजदूर आंदोलन पे क्या है हमारे पास। 1870 ईस्वी में बंगाल के शशिपाद बनर्जी ने मजदूरों के लिए क्लब स्थापित किया, क्लब, तथा भारत श्रमजीवी पत्रिका प्रकाशन किया। ध्यान रहे, अब ये सवाल क्या आएगा, भारत श्रमजीवी पत्रिका का प्रकाशन किसने किया, इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में करेंगे। एनएमएस लोखंडे ने 1890 ईस्वी में बंबई में मिल हैंड्स एसोसिएशन की स्थापना की, जिसे भारत का पहला मजदूर संघ माना जाता है। भारत का पहला मजदूर संघ किसे माना जाता है, यह भी आप लिखेंगे कमेंट में। और कब हुआ, किसने स्थापित किया। श्रमिकों के काम करने की परिस्थितियों का अध्ययन करने हेतु लंकाशायर के उद्योगपतियों की मांग पर 1875 ईस्वी में प्रथम फैक्ट्री आयोग की स्थापना हुई। प्रथम फैक्ट्री आयोग की स्थापना 1875 ईस्वी में हुई। लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में 1881 में प्रथम कारखाना अधिनियम बना, जिसमें 7 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के काम पर प्रतिबंध लगाया गया तथा महीने में 4 दिनों का अवकाश, 7 वर्ष से कम आयु के बच्चों पर प्रतिबंध, महीने में 4 दिन का अवकाश प्रावधान किया गया। इसमें स्त्री श्रमिक के मुद्दे को छोड़ दिए गए। अब देखिए क्या क्या क्वेश्चन बन रहा है, इस क्वेश्चन का आप आंसर करेंगे। प्रथम कारखाना अधिनियम कब बना, दूसरा कमेंट बॉक्स में उत्तर कीजिए। प्रथम कारखाना अधिनियम किसके कार्यकाल में बना, प्रथम कारखाना अधिनियम में एक महीने में कितनी छुट्टियां थी। नेक्स्ट, लॉर्ड लैंसडाउन के कार्यकाल में 1891 में दूसरा कारखाना अधिनियम बना, तो आप इसका कमेंट बॉक्स में उत्तर जरूर करेंगे। दूसरा कारखाना अधिनियम कब बना तथा किसके कार्यकाल में बना। तिलक को दिए गए कारावास दंड के विरुद्ध में 22 जुलाई 1908 को बंबई ने बंबई के कपड़ा मिल मजदूरों ने हड़ताल की। मजदूरों की पहली राजनीतिक हड़ताल थी। अब इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में भी करेंगे। मजदूरों की पहली राजनीतिक हड़ताल कौन सी थी, कब थी, ये आप जरूर मेंशन करेंगे।
बाल गंगाधर तिलक द्वारा निकाला गया समाचार पत्र मराठा मिल मजदूरों के रियायतों के लिए वकालत करता था। तो मिल मजदूरों के लिए बाल गंगाधर तिलक के और भी समाचार पत्र थे, लेकिन मराठा मिल मजदूरों के लिए वकालत करता था। अब आगे देखिए, उन्नीस सौ ग्यारह के कारखाना अधिनियम में लॉर्ड हार्डिंग लॉर्ड हार्डिंग के काल में पुरुषों की कार्य अवधि बारह घंटे निश्चित की गई। अब देखिए तो इसका उत्तर क्या क्या होगा कि उन्नीस सौ ग्यारह का कारखाना अधिनियम किसके कार्यकाल में बना, कार्य अवधि कितनी थी, बारह घंटा। उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में वीपी वाडिया द्वारा गठित मद्रास मजदूर संघ भारत का पहला मजदूर, पहला आधुनिक मजदूर संगठन था, वीपी वाडिया द्वारा उन्नीस सौ अठारह में। तो आप इसका उत्तर करेंगे, भारत का पहला आधुनिक मजदूर संगठन कौन था। उन्नीस सौ अठारह में गांधी जी ने अहमदाबाद में टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना की। बहुत बेहतरीन सवाल है, टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना किसने की? महात्मा गांधी ने की। कब की? उन्नीस सौ अठारह में। उन्नीस सौ बीस ईस्वी में एन एम जोशी ने जोसेफ बैप्टिस्ट तथा लाला लाजपत राय ने अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन की स्थापना की। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन एटक, ATUC। Akhil Bharatiya trade union Congress के प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत लाला लाजपत राय बने। यह सम्मेलन बंबई में हुआ। दीवान चमन लाल इसके महामंत्री थे। अब देखिए ये क्वेश्चन खूब आता है, ये सब जितने भी क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट है। इसमें जितना भी मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ सब इंपॉर्टेंट ही है, इसमें कोई छांटने वाला नहीं है। तो आप देखिए क्वेश्चन क्या क्या आ सकता है। लाला लाजपत राय अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन बने? उत्तर कीजिएगा। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन के महामंत्री कौन बने? प्रथम महामंत्री की बात हो रही है। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना कब हुई? किन लोगों ने स्थापना की? उन्नीस सौ बाईस ईस्वी के कारखाना अधिनियम में लॉर्ड रीडिंग के काल में बच्चों की कार्य अवधि सत्रह घंटे निश्चित की गई तथा बारह से पंद्रह वर्ष की आयु के बच्चों के कारखानों में काम करने की अनुमति मिल गई। उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में Tata iron and steel plant Jamshedpur की हड़ताल के समाधान में सुभाष चंद्र बोस ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्नीस सौ पच्चीस से छब्बीस ईस्वी में बंगाल में लेबर स्वराज पार्टी मुजफ्फर अहमद नजरुल इस्लाम द्वारा स्थापित की गई। लेबर स्वराज पार्टी कहाँ की गई? बंगाल में, जिसके नाम बदल के बंगाल कृषक एवं श्रमिक दल रखा गया।
अखिल भारतीय मजदूर किसान पार्टी की स्थापना 1928 में सोहन सिंह जोशी तथा आर एम निम्बक, आर एस निम्बकर ने की। अखिल भारतीय मजदूर किसान पार्टी। 1928 में टेक्सटाइल मिल में चली छः महीने तक हड़ताल भारतीय इतिहास की सबसे बड़ी हड़ताल थी। इतिहास की सबसे बड़ी हड़ताल। उन्नीस सौ उनतीस में जॉन हेनरी डिटले की अध्यक्षता में शाही आयोग की स्थापित किया गया, जिसका कार्य भारतीय उद्योगों तथा बागानों में मजदूरों की स्थिति की जांच करना था। तो शाही आयोग किस काम के लिए था? बागानों और उद्योगों में मजदूरों की स्थिति को समझने के लिए। उसके बाद आप देखिए टीले आयोग, ग्यारह सदस्यीय छह भारतीय सदस्य थे। अब ये क्वेश्चन कई बार आ जाता है कि इनमें से कौन सदस्य थे कौन नहीं थे, तो आपको याद करना पड़ेगा। N M Joshi, G D Birla, Srinivas S Shastri, doctor Chaman Lal, Ibrahim Rahmatullah, Akbaruddin Ahmad. Longal labour Swaraj party का मुख्य पद था लॉन्गल। क्रांति मजदूर किसान पार्टी का मुख्य पत्र था क्रांति। मजदूर और किसान कांग्रेस के हाथ पांव हैं, ये नारा कांग्रेस ने सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय दिया। मजदूर और किसान कांग्रेस के हाथ पांव है, ये नारा कब दिया? सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय। कांग्रेस के समाजवादी गुट ने हिंद, हिंद मजदूर सभा की स्थापना की। 1944 के कारखाना अधिनियम में नियमित कारखानों में श्रमिकों का कार्यावधि 9 घंटे तक कैंटीन तथा घंटे तथा कैंटीन की व्यवस्था की गई। देखिए, इससे पहले 12 घंटे थे, 1944 में 9 घंटा हो गया। इसको आप याद करिएगा, आता है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन प्रथम चरण अठारह सौ पचासी से 1915, कांग्रेस के गठन से पूर्व लैंड होल्डर्स सोसाइटी 1838, ये सब आंदोलन है और उनका काल है। बंगाल ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन 1843, याद करिएगा, ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ इक्यावन, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अठारह सौ छियासठ विद्यमान थी। इसके अतिरिक्त इंडियन लीग 1875, इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ छिहत्तर, पूना सार्वजनिक सभा 1870, मद्रास महाजन सभा अठारह सौ चौरासी, ये सब आता है, सबके डेट आते हैं, पूछते हैं, एक एक को याद करना है आपको। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन अठारह सौ पचासी, राजनीतिक संस्थाएं भी विद्यमान थी। तो इन सारे को पॉइंट बना करके रट जाना है और बहुत ही ऑथेंटिक बेहतरीन नोट्स है ये आपके लिए। लॉर्ड रिपन ने इल्बर्ट बिल के द्वारा भारतीय मजिस्ट्रेटों को यूरोपीय अधिकारियों के मुकदमे का निर्णय करने का अधिकार देना चाहा, किंतु यूरोपियों की प्रतिक्रिया श्वेत विद्रोह के कारण यह अधिनियम बदलना पड़ा। तो बहुत इल्बर्ट बिल।
दिसंबर अठारह सौ तिरासी में इंडियन एसोसिएशन के प्रयत्नों से इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस का प्रथम सम्मेलन कलकत्ता में हुआ, जिसकी अध्यक्षता रामतनु लाहिड़ी तथा सचिव आनंद मोहन बोस थे। एओ ह्यूम ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की, जिसका प्रथम अधिवेशन 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को बम्बई के गोकल गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय में आयोजित हुआ। इसी सम्मेलन में दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर इसका नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया। किसके सुझाव पर? दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर। कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में बहत्तर लोगों ने भाग लिया। इसके प्रथम सचिव ह्यूम तथा प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी। इसका प्रथम सम्मेलन पूना में होना था, किंतु हैजा फैल जाने के कारण आयोजन स्थान बदल गया। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी मद्रास अठारह सौ सतासी में बने थे। प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूलेट इलाहाबाद में अठारह सौ अट्ठासी। प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट कलकत्ता 1917। ये सारे प्रश्न महत्वपूर्ण हैं, एक को भी नहीं छोड़ना है जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूं। अठारह सौ सतासी ईस्वी में नौरोजी ने इंग्लैंड में भारतीय सुधार समिति अठारह सौ सतासी में, अठारह सौ अट्ठासी में इंडियन एजेंसी डिग्बी की अध्यक्षता में स्थापित की। अठारह सौ नवासी ईस्वी में कांग्रेस की ब्रिटिश समिति बनी, जिसने इंडिया नामक मासिक पत्रिका का प्रकाशन किया। कब? अठारह सौ नवासी में ब्रिटिश समिति। उग्र विचारधारा के उदय के लिए भारतीय दंड संहिता, दमनकारी कानून 124 ए, एक सौ छप्पन ए जोड़ना, बंगाल विभाजन 1905, अठारह सौ छियानवे ईस्वी में इथोपिया द्वारा इटली की पराजय, 1905 में जापान द्वारा रूस की पराजय आदि कारण जिम्मेदार थे। कांग्रेस ने स्वयं स्वराज प्रस्ताव 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में पारित किया था। इसका उद्देश्य स्वशासन सुनिश्चित करना था। तो ये था। हिंदुओं तथा मुसलमानों को पृथक करने के उद्देश्य से 19 जुलाई 1905 को बंगाल के विभाजन की घोषणा की गई। पृथक किए गए प्रांतों को पूर्वी बंगाल एवं असम नाम दिया गया। 16 अक्टूबर यानी बंगाल विभाजन जिस दिन लागू हुआ को पूरे बंगाल में शोक दिवस मनाया गया। अब ये क्वेश्चन आता है, शोक दिवस कब मनाया गया? तथा 1906 ईस्वी में रविन्द्रनाथ टैगोर ने आमार सोनार बंगला गीत लिखा, जो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में बांग्लादेश का राष्ट्रगान बना। बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन को जनसाधारण तक पहुंचाने में स्वदेशी बांधव समिति ने सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। स्वदेशी बांधव समिति, जिसकी स्थापना अश्विनी कुमार दत्त ने की। टैगोर के शांति निकेतन की तर्ज पर बंगाल नेशनल कॉलेज की स्थापना 14 अगस्त 1906 को स्थापना की गई बंगाल नेशनल कॉलेज तथा अरविंद घोष को इसका प्राचार्य बनाया गया। देसी उद्योगों के विकास के लिए बनारस में 1905 में भारतीय औद्योगिक सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसके अध्यक्ष रमेश चंद्र दत्त थे। 30 दिसंबर 1906 को ढाका में संपन्न एक बैठक में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना हुई 1906 में ढाका में। राजनीतिक संगठन स्थापित करने का निर्णय लिया गया। इसके पहले अध्यक्ष वकारुल मुल्क 1906 में कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन में अध्यक्ष पद को लेकर दोनों दल विभाजन के कगार पर आ गए, किंतु दादा भाई नौरोजी ने अध्यक्ष बन जाने से संभावना टल गई। 1907 ईस्वी में ताप्ती नदी के किनारे कांग्रेस का सूरत अधिवेशन हुआ, जिसकी अध्यक्षता रास बिहारी घोष ने की। सूरत अधिवेशन। इस अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो गया। दिसंबर 1908 में नौ नेताओं को देश से बाहर निकाल दिया गया, जिसमें कृष्ण कुमार मित्र तथा अश्विनी कुमार दत्त भी शामिल थे। देशव्यापी विरोध परिणाम, विरोध के परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में बंगाल विभाजन रद्द कर दिया गया तथा भाषा के आधार पर बिहार एवं उड़ीसा को बंगाल से पृथक कर दिया गया और असम को एक नया प्रांत बनाया गया। राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किया गया। अब सवाल आता है, कई इसमें सवाल बनते, राजधानी कब स्थापित हुआ? 12 दिसंबर 1911 को ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम तथा क्वीन मैरी के आगमन पर दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया। इसी दरबार में बंगाल विभाजन को रद्द किया गया। कब? 12 दिसंबर 1911 को। देश में ये दरबार तीन बार आयोजित किया गया, 1877, 1903 और 1911 में। इन दरबारों में ब्रिटेन के राजा रानी का राज्याभिषेक होता था। राजधानी स्थानांतरण के अवसर पर हार्डिंग अपने परिवार के साथ दिल्ली में प्रवेश कर रहे थे। उसी समय रास बिहारी बोस ने उन पर बम फेंका था। ये था कुल मिलाकर के।